Thank you so much Vinod ji for your concern और आपका मैसेज पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगा और मैं आपको रिप्लाई बैक करना चाहती हूँ। उस रिप्लाई बैक में मैं आप बताना चाहूँगी अपने बाकी सभी जो मेरे फॉलोअर्स हैं या जो मुझे फॉलो करते हैं कि विनोद जी ने कितना अच्छा क्वेश्चन पूछा है। फैटी लीवर फैटी लीवर क्या है कि आज के समय पर 90 परसेंट लोग जो हैं फैटी लीवर की तरफ जा रहे हैं या उनको फैटी लीवर है पता नहीं है। केवल 40 टू 50 परसेंट लोग ऐसे हैं जिनमें डायग्नोसिस इसका मिल पाता है। सबसे पहली बात फैटी लीवर क्या होता है, सबसे पहली बात आप ये समझिए कि लीवर हमारे बॉडी का बहुत इंपॉर्टेंट अंग है, आपको इसका हमेशा ध्यान रखना है। और फैटी लीवर ना दो तरह से होता है कि या तो बॉडी में फैट या कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है या बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस होने की वजह से आपको फैटी लीवर हो रहा है या फैटी लीवर की वजह से इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया है। तो ये बहुत सारे प्रोन सिचुएशन होती हैं, पर इसमें छोटी छोटी चीजें होती हैं जो आपको हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि सबसे पहली बात आपका वजन नहीं बढ़ना चाहिए, आपको किसी भी हालत में अपना वजन नहीं बढ़ाना। बहुत बहुत ऐसे, बहुत से लोग ऐसे भी होंगे जो पतले हैं, उन्हें फैटी लीवर हो गया है, उनको अलग अलग डायग्नोसिस या टेस्ट कराने चाहिए। बट जो कुछ सुपरफिशियल चीजें हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगी। इसमें आप ये मत सोचिए कि आप ऑलरेडी कम खाना खाते हैं। जो लोग कम खाना खाते हैं वो कम से भी कम खाएं। अगर तीन रोटी की आपकी खुराक है तो दो ही रोटियां खाइए, अगर आप दो रोटी खाते हैं तो एक रोटी खाना शुरू करिए। और दूसरी चीज है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज करना बहुत जरूरी है, जिसमें आप ये मत कहिए कि आप थोड़ा सा चल रहे हैं या पूरा हफ्ता आप चलते हैं तो चलना एक्सरसाइज हो गया, नहीं। एक्सरसाइज ऐसी होनी चाहिए जहां आपकी बॉडी से कैलोरीज बर्न होनी चाहिए, जहां आपका हार्ट रेट बढ़ना चाहिए। तो उसके लिए आप क्या करें कि थोड़ी ऐसी एक्सरसाइज करना शुरू करें जिसमें आपको पसीना आए। और ये एक्सरसाइज जब आप पांच दिन करेंगे, हफ्ते के पांच दिन या छह दिन करेंगे, तब आपको फैटी लीवर में तीन से चार महीने पे जाके फर्क दिखाई देगा। और सबसे बेस्ट है कि किसी योगा टीचर की सलाह लीजिए और योगा करना प्रारंभ करिए। उसके साथ साथ अगर आप अल्कोहलिक हैं या स्मोकिंग करते हैं तो वो बिल्कुल छोड़ दीजिए, ये आपके स्वास्थ्य के लिए या आपके फैटी लीवर के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। हेल्दी खाना खाइए और अपना फोकस थोड़ा सा सैलेड्स की तरफ कर दीजिए। इससे अलग आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।